Hello everyone, welcome back to my channel Aapki mini. आज हम बात करने वाले हैं इंडिगो की तरफ से आई वैकेंसीज़ के बारे में। तो जितने लोग, क्योंकि Airport jobs काफ़ी अच्छी जॉब्स मानी जाती हैं, तो आप में से काफ़ी सारे लोग थे जो लास्ट टाइम अप्लाई नहीं कर पाए थे। इस टाइम आप इंडिगो में अप्लाई कर सकते हो, डायरेक्ट आप इंटरव्यू देने जा सकते हैं। कुछ आ, कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं, जैसे कि पहला, ये कोई भी चार्जेस नहीं लेती है, किसी को आपको एक रुपये देने की भी ज़रूरत नहीं है। दूसरी बात ये कि ये ऑफिशियल वेबसाइट पे मैं आपको खुद दिखाऊंगी कि इनकी सारी की सारी जो भी जॉब्स ओपनिंग आती है वो ऑफिशियल वेबसाइट पे, और हमेशा तभी ट्रस्ट करिए जब Job Vacancy इनकी ऑफिशियल साइट पर हो, चाहे कोई भी एयरलाइन हो, चाहे इंडिगो हो, स्पाइस जेट हो, कोई भी इंडिगो, कोई भी एयरलाइंस हो। आगे बढ़ते हैं, डिटेल में समझेंगे कि दो वो डिफरेंट पोस्ट क्या है और कैसे आपको अप्लाई करना है, कहाँ जाना होगा, कौन-कौन सी लोकेशंस पर ये जॉब अवेलेबल है। बट डिटेल में आप इस वीडियो को ज़रूर ध्यान से समझ लीजिएगा, जिससे कि आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, जिससे कि ये जो डेली जॉब अपडेट्स हम आपके लिए लेकर आते हैं इनके इनका आप यूज़ कर सकें, इनमें आप अप्लाई कर सकें और अपना जॉब ले सकें। whatsapp Channel भी ज्वाइन कर सकते हैं और Telegram Group भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें हम और भी ज़्यादा जॉब्स शेयर करते हैं, चाहे वो वर्क फ्रॉम होम हो, वर्क फ्रॉम ऑफिस हो या किसी भी तरीके का ये जॉब हो। लेकिन एक गारंटी है कि जॉब हंड्रेड परसेंट रियल होगा, ये हमारी गारंटी है। आगे बढ़ते हैं, डिटेल में समझ लेते हैं। तो जॉब वन है, पहले हम ऐसे समझ लीजिएगा, उसके बाद मैं आपको इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर भी लेकर जाऊंगी, वहाँ पर आप क्रॉस चेक कर सकते हो। पहला, अब ये जॉब एक पटना में भी है, सेम पोजीशन पर जॉब अलग-अलग सिटीज़ में है, अलग-अलग स्टेट्स में है, तो जिसकी बात हम अभी करेंगे। बट आप सबकी रिक्वायरमेंट सेम है, इसलिए पहले रिक्वायरमेंट्स को पढ़ लेते हैं, समझ लेते हैं। तो यहाँ पर जो हायरिंग होने वाली है वो है ऑफिसर लेवल का कस्टमर सपोर्ट सिक्योरिटी, पटना है, ये पटना में है, बट और भी अदर वैकें लोकेशंस पर है। फेस टू फेस आपका इंटरव्यू राउंड होगा। इंटरव्यू में सिर्फ आपका कॉन्फिडेंस होता है और आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छी होनी चाहिए, उसके लिए आप प्रैक्टिस कर सकते हो, क्योंकि अगर आप एक हफ्ते भी अपने आप में प्रैक्टिस करेंगे, कुछ कॉमन क्वेश्चंस होते हैं, उनको कॉमन क्वेश्चंस का प्रैक्टिस कर लेंगे, थोड़ी इंग्लिश पर अपनी कमांड अच्छी कर लेंगे, तो आपको कोई नहीं रोक सकता है इन Airport Job, Airport jobs के इंटरव्यूज़ को क्रैक करने में। टाइमिंग एंड वेन्यू सब कुछ डिसाइड, सब कुछ डिटेल में बताएंगे। तो यहाँ पर बारह अप्रैल को इंटरव्यू होगा, फ्राइडे है, साढ़े नौ बजे से साढ़े दस बजे के बीच आपको पहुँचना है। कोशिश करिए टाइम से पहुँचे, साढ़े नौ बजे ही पहुँच जाइएगा। होटल आपको पूरा एड्रेस भी दिया है कहाँ पर इसका इंटरव्यू होगा। सीवी आपको सुबह ग्यारह बजे ये लोग कलेक्ट कर लेंगे। अब हम मेन बात करते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, कौन-कौन यहाँ पर अप्लाई कर सकता है। तो कोई भी ग्रेजुएट, मतलब ग्रेजुएशन में आपने कोई भी डिग्री की है, आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। मेन डिज़ायर्ड इनका क्या है, स्किल्स की आपका कम्युनिकेशन स्किल अच्छा होना चाहिए। थोड़ा सा कस्टमर सर्विस के बारे में पढ़ लीजिएगा, कैसे कस्टमर को हैंडल करना होता है, कैसे बात करनी होती है। तो ये यूट्यूब पर सब कुछ अवेलेबल है, आप सर्च करेंगे आपको ढेरों वीडियोस मिल जाएंगी। ठीक है, तो यहाँ पर रोटेशनल शिफ्ट हो सकती है, तो आपको उसके लिए रेडी रहना पड़ेगा। Able to work under pressure, तो थोड़ा प्रेशर तो मिलेगा, जब सैलरी अच्छी देंगे तो प्रेशर तो थोड़ा बहुत रहेगा ही, बट आपको हमेशा रेडी रहना है उस चीज़ के लिए। एयरपोर्ट ऑपरेशंस का जॉब होता है, जो आपने ग्राउंड ऑफिस ग्राउंड ड्यूटी वाली जॉब्स देखी होंगी, वो वाला जॉब है ये। अब लेकर क्या क्या जाना है, अच्छा एज देख लीजिए, टैटू के मार्क्स नहीं होना चाहिए आपकी बॉडी पर, और 27 इयर्स तक के लोग ही यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, इससे ऊपर उससे ज़्यादा एज वाले लोग यहाँ पर अप्लाई नहीं कर सकते हैं। अगर मान लीजिए कि आप इंटरव्यू में क्रैक नहीं कर पाते हो, बाई चांस इंटरव्यू आपका क्लियर नहीं होता है, तो आप छः महीने बाद फिर से यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। इससे क्या होगा, अगर आप पहली बार दे रहे हो तो आपको एक एक्सपीरियंस हो जाएगा, आपको पता है मैं छः महीने बाद तो फिर से अप्लाई कर सकता हूँ, तो एक थोड़ा प्रैक्टिस हो जाएगा, एक एक्सपीरियंस होगा आपका। बाकी मैं आपको ये बोलूँगी कि आप बिल्कुल ऐसे ही मत जाइएगा, यूट्यूब पर बहुत सी वीडियोस पड़ी हैं इंटरव्यू की, उनको ज़रूर देख कर जाना, उनसे थोड़ा सा आप प्रैक्टिस कर लेना। अभी बात करते हैं डॉक्यूमेंट्स क्या क्या लेकर जाने हैं, तो अपना अपडेटेड रेज्यूम लेकर जाना है विद फ़ोटो, फ़ोटो कॉपी ले जाइएगा आधार कार्ड की, और ग्रेजुएशन की जो भी मार्कशीट है वो लेकर जाना है। दूसरी जो जॉब है वो female Indian nationals with Indian passport, females के लिए स्पेशली, उनका एज जो है वो ये केबिन क्रू की जॉब होगी मोस्ट प्रोबेबली, देखते हैं। 18 टू 27 इसका भी एज क्राइटेरिया यही है कि 27 से ज़्यादा आपकी एज नहीं होना चाहिए। पास 10+2 एग्जामिनेशन, तो यहाँ पर अगर आप 12th पास भी हैं तो भी आप यहाँ पर जा सकते हैं। कम्युनिकेशन आपकी फ्लुएंसी होना चाहिए, हिंदी में भी इंग्लिश में भी, मतलब जो भी आप बोल रहे हो वो उसमें क्लियर होना चाहिए, आप बोल क्या रहे हो, हिंदी भी बोल रहे हो ना तो क्लैरिटी के साथ। हाइट वेट ये इंपॉर्टेंट है, इसमें आपका मिनिमम 155 सेंटीमीटर होना चाहिए हाइट, एंड जो भी बीएमआई प्रोपोर्शनेट होता है, जो भी इनका क्राइटेरिया है उस क्राइटेरिया के अकॉर्डिंग आपका वेट होना चाहिए। ठीक है, ये आप सर्च कर सकते हो यूट्यूब पर या गूगल पर, बेटर होगा कि वेट प्रोपोर्शनेट टू बीएमआई क्या है ये, और इसके अकॉर्डिंग आप देख सकते हैं। अपीयरेंस, बॉडी, पर्सनैलिटी आपकी अच्छी होना चाहिए। ठीक है, इसमें अपीयरेंस अच्छा होना चाहिए, पर्सनैलिटी अच्छा होना चाहिए, बॉडी पे कोई भी टैटूज़ नहीं होना चाहिए। जब आप, हो सकता है आपके हिडन टैटूज़ हों, कहीं ऐसी जगह टैटूज़ हों, बट अगर आप यूनिफॉर्म पहन रहे हो तो उसके अलावा बाहर आपका टैटूज़ विजिबल ना हो, बस ये आपको ध्यान रखना है। और हाँ, एक इंपॉर्टेंट चीज़ कि कैंडिडेट फ्लेक्सिबल होना चाहिए, कहीं पे भी किसी भी इंडिगो बेस पर आपका पोस्टिंग हो सकता है, आपको जॉब मिल सकती है, तो उस वहाँ पर जाने के लिए आपको रेडी होना है। और अगर आपकी सैलरी अच्छी है तो आपको, मुझे नहीं लगता कि आपको कोई इश्यूज़ होंगे। अब हम बात करते हैं डायरेक्ट इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर चलकर।
देखिए आ चुके हैं इंडिगो की ऑफिशियल वेबसाइट पर, इसका लिंक मैं आपको दे दूंगी डिस्क्रिप्शन में। आगे बात करते हैं, ये जो फर्स्ट वैकेंसी है ये जिसके पास फ्लाइंग एक्सपीरियंस नहीं है ये उनके लिए वैकेंसी है, तो यहाँ पर आप क्लिक कर लीजिएगा। वही डिटेल्स हैं सारी जो हमने डिस्कस की हैं अभी। ये दोनों जॉब टू हैं, ये उनके लिए है सेकंड वाला लिंक जिनको एक्सपीरियंस है। अब अप्लाई कैसे करना है तो इंटरव्यू डेट्स दे रखी हैं अभी, ये तीस इकतीस मार्च तो निकल चुका है। अभी यहाँ देखिए, यहाँ पर आ रहा है, हाँ फर्स्ट अप्रैल को है, सेकेंड अप्रैल है, थर्ड अप्रैल, थर्ड अप्रैल, ये एड्रेस आपको दे रखा है, लोकेशन जैसे दिल्ली में है थर्ड अप्रैल को, थर्ड अप्रैल को ही मुंबई में है, सेकेंड अप्रैल को देहरादून में है, है ना। ऐसे ऐसे आपको सारे job interview locations, interview dates, venue सब कुछ आपको मिल जाएगा। और जो हम दूसरी बात कर रहे थे वो यहाँ पर और भी जॉब्स मिल जाएंगी, जैसे A O C S airport operations customer support वाली जॉब, ये हैदराबाद में भी है, जिसका अच्छा इसका डेट तो निकल चुका है, आपको डेट्स का ध्यान रखना है बस। ये जैसे ये थर्ड ऑफ अप्रैल को है अहमदाबाद में। ये ये फर्स्ट वाली जॉब है जिसकी बात हम कर रहे थे, जिसमें ग्रेजुएट्स को मांगा है, कोई भी ग्रेजुएट मेल फीमेल कोई भी जा सकता है। ये पुणे में है सेम पोस्ट पर, ये हैदराबाद में भी है। इसका इंटरव्यू कहाँ है? ओके, इसका इंटरव्यू निकल चुका है। ये फर्स्ट अप्रैल को है कोलकाता में, ये सेकेंड अप्रैल को चेन्नई में है, सेम पोजीशन है, सेम पोस्ट है। और हाँ, इनमें ये सारे आप देख लीजिएगा, पटना में है, रायपुर में है, कब कब है, उसके अकॉर्डिंग आपको जो भी आपकी नियर बाय लोकेशन है आप अपनी नियर बाय लोकेशन पर पहुंचकर इंटरव्यू दीजिए, एक्सपीरियंस लीजिए, कुछ नया सीखने को ही मिलेगा और अगर आप अच्छा करते हैं तो आपका सिलेक्शन डेफिनेटली हो जाएगा। आज के लिए बस इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे नेक्स्ट न्यू भर्ती के साथ। Thank you so much.